जय माता दी गाइस, कैसे हैं आप लोग? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो मॉर्निंग के पाँच बज रहे हैं और भगवान जी के मंदिर के दर्शन करने के बाद पहले हम लगा लेते हैं भगवान जी के घर में पोछा। और देख सकते हैं हमारे भगवान जी का भी घर काफ़ी बड़ा है और यहीं पर माता रानी की ड्रेसिंग भी रखी हुई है और छोटी सी अल, अलमारी भी रखी हुई है जिसमें माता जी के कपड़े रहते हैं। अब पोछा लगाने के बाद हम आ गए हैं किचन में। तो हाथ धुल करके रात में ही हमने भथुआ धुल करके रख लिया था। तो भथुआ पहले काट लेते हैं और आज हमको भथुआ का क्या बनाना है, आटे में गूंद करके हमको बनाना है ग्रीन ग्रीन पराठे। तो वाकई ठंडियों में ना ये सब चीज़ें खाना चाहिए। अब भथुआ तो बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। अगर आप सब्ज़ी बना करके खाओ या दाल में डाल करके खाओ या बॉयल करके पराठा या कचौड़ी बनाओ तो हम कच्चा ही भथुआ देख सकते हैं। आटे में हमने डाल लिया और थोड़ी सी आटे में हमने अजवाइन डाल लिया है और कड़ुआ तेल डाल लिया है। और जो ये लहसुन और मिर्चे का अदरक का पेस्ट रहता है उसको भी हम एक चम्मच इसमें डाल लेंगे आटे में। और इसके बाद हमको गूंद लेना है थोड़ी पानी डाल करके और हल्का हम और नमक भी डाल सकते हैं क्योंकि आटा हमारा ज़्यादा है और वैसे भी सबको ये चीज़ें ना बहुत ही पसंद हैं। तो हम सोच रहे हैं कि सुबह सुबह ये काम सब कर लेंगे तो आटा भी हमारा अच्छे से गूंद जाएगा, फूल जाएगा और इसके बाद हमारे पराठे भी बहुत अच्छे बनेंगे। तो देख सकते हैं आटा हमने गूंद लिया, इसको हम ढक के रख देंगे और आलू भी हमने थोड़ी सी बॉयल कर लिया था तो आलू भी छील करके रख लेते हैं। तो सुबह के नहाने से पहले हमारे इतने काम हो जाएँगे तो नहाने के बाद ना जैसे कि पूजा पाठ करेंगे तो कोई हड़बड़ी नहीं रहती है। नहीं तो नहाने से पहले अगर किचन के काम नाश्ते के, नाश्ता बनाने के ना करो तो इतनी हड़बड़ी रहती है कि पूजा हम जल्दी करें, किचन में आज हमको नाश्ता क्या बनाना है, इसीलिए। और आज ना हमको कहीं जाना भी है, अब कहाँ जाना है ये तो आगे ही आप लोगों को पता चलेगा कि हमको कहाँ जाना है। तो आलू छील करके रख देते हैं, जैसे किसी को नहीं पसंद है तो उनको आलू तल देंगे या कुछ आलू के पराठे बना देंगे। तो यहाँ पर हमारे देवर जी बच्चों के साथ बातें कर रहे हैं, सब जग भी गए हैं और चाय भी हमने रख दिया है पकने के लिए। तो पहले हम सबको दे देते हैं चाय और इसके बाद ही करेंगे विष्णु भगवान की पूजा। विष्णु भगवान की हमने पूजा की भी पूरी तैयारी कर लिया है। जैसे कि विष्णु भगवान की कथा में हमको लेना है चने की दाल है, मुनक्का है, गुड़ है, तो हम कटोरी में सब धुल करके रख लिए हैं, गिलास में मतलब रख लिए हैं शक्कर और पानी चंद्रामृत बना करके। तो पहले सबको दे देते हैं चाय और नमकीन।
और इसके बाद ही हम नाश्ते मतलब जो नाश्ते में तैयारी की है, इसके बाद ही हम बनाएँगे। तो ये भैया जी लेकर के जा रहे हैं ऊपर, सब लोग बैठ कर के पियेंगे चाय और हम कर लेते हैं विष्णु भगवान की पूजा। तो देख सकते हैं विष्णु भगवान की पूजा करने से पहले जोत जलाना चाहिए, धूप जलाना चाहिए। इसके बाद ही भगवान जी को फूल से आप नहलाइए, पीला चंदन लगाइए, हल्दी लगाइए और हल्दी जो आप कलश रखते हो ना, कलश में हल्दी ज़रूर डालना चाहिए। और जो चने की दाल है, गुड़ है, मुनक्का है, उसको भी आप कलश में डालिए। और हमने दीपक भी दिखा दिया, अब कर लेते हैं विष्णु भगवान की कथा। तो विष्णु भगवान की कथा कहने में ना हमको पंद्रह बीस मिनट लग जाता है और उस समय बोलना नहीं चाहिए। आप कथा भी कर लिए, विष्णु भगवान के दर्शन भी कर लीजिए।
अब बाहर ना इतनी तेज़ हवा चल रही, ऐसे लग रहा है जैसे होली में नहीं तूफान चलता है, उस तरह हवा चल रही है। तो देखिए जल्दी बना देते हैं, इसके बाद आज हमको कहीं जाना भी है, कहाँ जाना है तो चलिए आप लोगों को भी ले चलते हैं जहाँ भी हम जा रहे हैं।
तो यहाँ पर अब बना लेते हैं हम पराठे। तो पराठे देख सकते हैं हमने तवा रख दिया है, तवा हमारा गर्म हो रहा है। और आप लोगों से बताया ना, prachi का टाइटल में हमने नाम डाल दिया तो वाकई ही आप लोगों ने बहुत ज़्यादा ही हमको प्यार दिया। गाइज इसी तरह थोड़ी थोड़ी हमारे भी व्यूज़ बढ़ाते जाइए। वैसे भी अपने तो अपने ही होते हैं, खून के रिश्ते होते हैं। और हमारी बहनें बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट डाली हैं कि दी आप और रुचि prachi सब एक तरह लगते हो, तो वाकई ही अब बुआ भतीजी हैं तो एक तरह की तो लगेंगे ही। और काफ़ी लोग जो मतलबी लोग होते हैं ना, हमको बिल्कुल पसंद नहीं है। जैसे कि कुछ लोग हैं उनका हम नाम नहीं लेना चाहते हैं। जब हम नए नए यूट्यूबर मतलब नए नए यूट्यूब में आए हुए थे, उन्होंने काफ़ी मतलब उस समय तो हमारे मायके में शादी पड़ गई थी भतीजे की, तो करीब prachi भी गई थी और हम भी। तो वैसे भी ये बातें तो काफ़ी मतलब हैं, हम बाद में ही आप लोगों से बताएंगे। तो शादी में ना कुछ इधर उधर वाले लोग जैसे आ जाते हैं ना, तो वही काना फूसी करके हमको बुआ भतीजे के रिश्तों में इतना मतलब दरार पैदा कर दिए थे कि बुआ के मतलब काफ़ी मतलब व्यूज़ ना बढ़ जाएं, ये है वो है। उसी समय करीब हमारे व्यूज़ आने लगे थे, बीस पच्चीस हज़ार आने लगे थे। तो एक हमारी वो भी भतीजी ही हैं, मतलब रिश्ते में लगती हैं, तो उन्होंने काफ़ी हमको कमेंट करती थी कि बुआ हमारे मतलब व्यूज़ बढ़ाइए और हमारी लिंक शेयर करिए, तो हम करते रहे। लेकिन वाकई जब थोड़ी सी लोग ऊंचाई पे जाते हैं ना, तो अपने खुद के रिश्तों को भूल जाते हैं। यहाँ अपनों का क्या कहें, मतलब सभी ऐसे ही हैं। पराठे हमारे बन गए, हम सबको दे भी आए ऊपर, और इसके बाद आप लोगों से मिलते हैं।
इतने अच्छे पराठे बनाए हैं और ये कह रहे हैं अभी नहीं खाएंगे।
गाइस मुझे नींद आ रही है।
जय माता दी कर लो, जय माता दी गाइस।
जय माता दी गाइस।
सुबह से ना इन लोगों का नाश्ता भी कुछ हो जाता है ना, जैसे दूध है, ब्रेड है, बादाम है, सब खाए पिए रहते हैं। तो अभी इतनी जल्दी पराठा कहाँ खाएंगे, और टाइम भी ना तो साढ़े दस बजने वाले होंगे। तो जल्दी जाते हैं बाथरूम में, पहले इन लोगों के कपड़े धुल करके डाल देते हैं, थोड़ी बहुत जो रोज़ वाले हैं, चड्डी है, बनियानी है, तो धुल करके डाल देते हैं। इसके बाद ही हम निकलते हैं।
तो माँ भगवती सिद्धार्थी माता के आप लोग भी दर्शन करिए और देखिए कितनी भीड़ है और हमारे साथ रीता भी आई हुई थी। आज इनको भी विष्णु भगवान का यहाँ पर हम दोनों को उद्यापन करना है। तो पहले हमारे गुरुजी कहें कि बिटिया अपने हाथों से सबको पिला दो चाय। और वाकई ही माता रानी गुरु जी हमको बहुत ही स्नेह प्यार देते हैं। गाइस जैसे आप लोग जितने भी यूट्यूबर फैमिली हमको आप लोग बहुत ही स्नेह प्यार देते हो, वैसे हमको माता रानी भी देती हैं। और मंदिर में बैठ करके हम यही कहेंगे कि माँ भगवती जैसे हमारी सारी इच्छाएँ पूरी की हैं, वैसे ही माँ भगवती सबकी इच्छाएँ पूरी करें। तो कुछ यही सब बातें हैं और हमको तो बस ये है कि आप लोगों का प्यार मिलता रहेगा तो ये भी थोड़ी कहीं ना कहीं चैनल आगे जाएगा। और अपने अपने आप लोगों ने कहा कि prachi के कितने देवर हैं, तो गाइज़ prachi के दो देवर हैं। वैसे तो वो जॉइंट फैमिली में रहती है और जॉइंट फैमिली में जो लोग रहते हैं ना वो सब अपने ही होते हैं। ये चाचा पीती दादा दादी का कोई भेदभाव नहीं रखना चाहिए। और यहाँ पर देखिए ऐसे हम कर रहे हैं विष्णु भगवान का उद्यापन। इसमें फल, मीठा, सिंदूर, पैसे हमने सब कुछ रख लिया है जो जो रखा जाता है। और गुरु भगवान, गुरु जी ऐसे गठरी बंधा करके गांठ बांध करके और संकल्प बोल देंगे। तो गाइज हम न दूसरी बार उद्यापन कर रहे हैं, थोड़ी समय के लिए कर देते हैं, इसके बाद जब इच्छा होगी फिर विष्णु भगवान की मतलब व्रत हम शुरू कर देंगे। वो हफ्ते में एक व्रत तो रहना ही चाहिए। और वैसे इस समय चल रहा है माघ का महीना, तो माघ के महीने में उजाला पाख इस समय चल रहा है, तो इस समय उद्यापन भी कर सकते हो। अगर कोई आप व्रत भी रखना चाहते हो, मतलब उठाना चाहते हो, तो वो व्रत भी कर सकते हो। तो गुरुजी से हम वही पूछने आए, तो हमने कहा कुछ समय के लिए हम उद्यापन कर देते हैं, जब इच्छा होगी तो फिर रहना शुरू कर देंगे। तो आप लोग भी देख सकते हैं। बस यही सब बातें हैं। तो आप लोग भी इसी तरह थोड़ी-थोड़ी जैसे prachi का हमने टाइटल, और हमारे अंदर ना गाइस बताए ना बिल्कुल लालच नहीं, हम लालच, आप लोग कमेंट करते हो कि आप दी बुआ prachi के पास क्यों नहीं मिलने जाते हो, तो होता है ना इस समय बच्चे हमारे अकेले हैं, सासू माँ हमारी कुंभ मेले में हैं इसलिए नहीं जा सकते। गंगा नहाने के लिए सोच रहे हैं लेकिन एक दिन के लिए जाएंगे हड़बड़ी में तब भी वहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे। मन तो बहुत करता है, किसका मन नहीं करता अपनों से मिलने के लिए। और वैसे बुआ भतीजी के इतने गहरे रिश्ते होते हैं, हमारी भतीजियाँ सभी बहुत ही अच्छी हैं। जो भी हमारी सब्सक्राइबर हमारी भतीजियाँ हैं और ये अपनी भतीजी हैं, सब बहुत ही अच्छे, जैसे आप अच्छे हो तैसे सब अच्छे हैं। तो गाइज होता है जब हम खुद अच्छे हैं तो जो भी हमारे नज़रों में, हमारे नज़रों में सभी अच्छे हैं। तो यहाँ पर देखिए उद्यापन की गठरी ऐसे विष्णु भगवान को बांध करके संकल्प बोल करके और विष्णु भगवान के जहाँ पर विष्णु भगवान की तस्वीर रखी।
अब आ गए हम घर और टाइम बताया आप लोगों से साढ़े तीन बजने वाले हैं। बताइए ग्यारह बजे के गए हैं, क्योंकि आज मंदिर में इतनी भीड़ थी और इतनी तेज़ बाहर हवा चल रही है कि पैदल गए, पैदल ही आए और हवा में ना तो चलते भी नहीं बन रहा था। और यहाँ पर कुछ मेवा ले आए हैं तो जल रहे हैं, मेवा काट लेते हैं, क्योंकि पापा जी आए हुए ना तो सासू माँ के लिए, इलाहाबाद के लिए थोड़ी बना देते हैं मेवे वाले लड्डू। तो हम सोच रहे हैं पता नहीं ये लोग शाम को निकलते हैं कि सुबह जाते हैं तो इससे पहले हम बना देते हैं लड्डू। और इसके बाद उद्यापन के बाद ना तो आज हमको शाम तक पूरी सब्ज़ी बना करके भी खाना तो पहले पंडित जी को निकालेंगे सीधा। गुरुजी ने कहा है कि घर जाते ही पहले पंडित जी को सीधा निकाल करके पहुँचा देना, इसके बाद ही शाम को पूरी सब्ज़ी खाना। तो लग जाते हैं अपने काम धाम में, कर लेते हैं काम, इसके बाद काटते हैं मेवा बैठ करके, फिर बनाते हैं लड्डू।
तो हम पहले सौंठ को पीस लेते हैं सिल में, क्योंकि पिसी पिसाई सौंठ हमको नहीं मिल पाई थी और मेवे भी कद्दूकस कर लेते हैं। तो देख सकते हैं इधर हमारे गुड़ की चाशनी बन रही है और ज़्यादा गुड़ मतलब चाशनी को टाइट नहीं करना है। और इसके बाद हमने थोड़ी सी भून लिया था मेवा और मेवे में बस वही है, मखाना है, आपने तो देखा ही है, पूरा मेवा टाइम पाँच बज रहे हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारी चाशनी भी गुड़ की बन गई है। अब सब पूरा इसमें मेवा डाल देंगे, सौंठ पिसी हुई और सौंठ में ना इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। वाकई ही जो हम पैकेट की सौंठ लाते हैं ना पिसी पिसाई, वो इतनी अच्छी नहीं रहती है जितनी अच्छी। तो थोड़ी सी हम लोगों को ये है रहता है कि ज़्यादा थोड़ी परिश्रम करना पड़ता है सौंठ को पीसने में, थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया। अब यहाँ पर हम पूरी चाशनी गुड़ की और मेवा और सौंठ सब डाल करके मिक्स कर लेंगे। और वैसे गाइस ना ठंडियों में लड्डू बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। और अगर आपके कमर में दर्द है, आपको कोई परेशानी है, बच्चों को खिलाइए, आप भी खाइए, तो सासू माँ को हमारे लड्डू बहुत पसंद आते हैं। और ये मुलायम भी रहते हैं क्योंकि गुड़ की चाशनी हम टाइट नहीं होने देते हैं, थोड़ी टाइट रहती है, इसलिए लड्डू अच्छे बन जाते हैं। तो हम बना लेते हैं इसके बाद लड्डू, फिर आप लोगों को दिखाते हैं। तो कुछ बातें अधूरी रह गई थी तो आप लोगों से थोड़ी सी बातें और भी कर लेते हैं। और बताया ना, जब शादी में हम prachi मिले ना तो ऐसे खुराफाती लोग थे कि हमको बुआ भतीजी को इतनी दूरियां बना दिए कि मतलब, और वो भी बच्चा ही है। और हमारे मन में आया कि यूट्यूब के लिए हम क्या कैसे, तो हम भी कुछ ज़्यादा ही बोल गए थे। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, दिल के रिश्ते तो हमेशा ऐसे ही रिश्ते होते हैं, आज नहीं तो कल मिलना ही मिलना है। तो बन गए हमारे लड्डू।
लड्डू ने बहुत ही टेस्टी होते हैं। और जब से रिद्धि सिद्धि हुई ना तो भाभी को बनाए ना पीड़ा बनाना सीख गए हैं। तो अब हमारे कंप्लीट हो गए सोंठ गरई के लड्डू, देख सकते हैं। तो एक बार और बनाए थे, पापा जी आए थे इलाहाबाद के लिए, तो सासू माँ को बना करके दिए थे, तो कह रहे थे कि बहुत ही छोटे-छोटे बनाए हो। तो इस बार ना हमने बड़े-बड़े ही सोंठगरी के लड्डू बनाए तो आप लोग भी खाइए और वाकई बहुत ही टेस्टी लड्डू बनते हैं और बहुत ही कम समय में से लगे हुए हैं। बस चाय बनाए हैं और सबको चाय दिए हैं, हम भी पूरा एक गिलास चाय पिए हैं। तो थोड़ी सी जा कर के फुर्ती आई है क्योंकि कमर एकदम से टेढ़ी हो गई थी, उतनी दूर जाना पैदल और आना तो हालत ख़राब हो रही थी। लेकिन फिर भी बस यही था कि हमको ये सिठौरा वाले लड्डू बनाना है तो बनाना। पापा जी का कोई टाइम नहीं था, हो सकता है शाम को ही निकल जाए या सुबह चार बजे निकल जाए, इसीलिए हमने कहा कि तभी सब कुछ और काम बाद में करेंगे, पहले सोंठगरी के लड्डू बनाते हैं। और जा रहे हैं अब इनको डिब्बे में पैक कर देते हैं। तो सासू माँ ना वैसे गंगा नहाने जाएं या ना जाएं, सासू माँ तक हमारे सोंठगरी के लड्डू ही पहुंच जाएंगे ना तो सासू माँ हमारी खुश हो जाएंगी। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा और माता रानी की कृपा है। और अब चल रहे हैं बच्चों को बुलाते हैं, सुन रहे होंगे कितनी बाहर से आवाज़ें आ रही हैं क्योंकि सब बच्चे खेल रहे हैं और हवा इतनी तेज़ चल रही है। तो भगवान जी की आरती पूजा करते हैं, कुछ बर्तन पड़े हुए हैं तो इनको साफ करते हैं। और इसके बाद गुरुजी तो बोले थे कि शाम को बनाना पूड़ी सब्जी, लेकिन अब बिल्कुल हिम्मत नहीं पूड़ी सब्जी बनाने की ना खाने की। जो पराठे बनाए थे सुबह वही कुछ आटा रखा है तो बच्चों के लिए बना देंगे और अपने लिए अभी चाय थोड़ी बहुत रखी हुई है तो भगवान जी की आरती पूजा करने के बाद चाय पी लेंगे। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा और ऐसे स्नेह प्यार देते रहिए। इस ब्लॉग का करना चाहते हैं एंड, तो ब्लॉग पसंद आए तो लाइक भी करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। जय माता दी गाइस।